छोटी प्रिया नहीं आई चाय पीने, क्या कर रही है? अभी जगी नहीं है क्या सो के? दीदी वो तो जाने कब जग गई थी प्रिया, ऊपर छत में एक्सरसाइज कर रही है। ओह, हम तो भूल ही गए थे, सुबह सुबह उसका एक्सरसाइज भी तो होता है। तभी तो हम सोचें कि लग रहा अभी तक जगी नहीं है, चाय पीने नहीं आई। अरे दीदी एक्सरसाइज करके चाय थोड़ी ना पिएगी। अच्छा हमें क्या पता। वैसे छोटी एक्सरसाइज करने के बाद क्या लेना चाहिए? कुछ भी, छाछ ले लो या काला नमक मिला के थोड़ा सा दही खा लो या जूस पी लो या बनाना शेक पी लो, जैसा मन करे वैसा कर लो। अच्छा, मतलब हल्का फुल्का कुछ लेना चाहिए, ज़्यादा भारी नहीं। और नहीं तो क्या दीदी, अब भारी भारी रख लोगे पेट में तो फिर एक्सरसाइज करने से क्या फ़ायदा, वो तो वेट गेन होता ही रहेगा, फिर क्या फ़ायदा एक्सरसाइज करने से। इससे अच्छा है बस खाते पीते रहो, मज़े करते रहो। ओ अब मैं समझी, ये जितनी सब्जियां हरी हरी मार, हरा गो, गोभी, ये कौन सा गोभी है भगवान, ये इतने सारे कलर के शिमला मिर्च, ये इसीलिए मंगाती है। हल्का फुल्का खाती है, इनको तल तल के खाती है, पनीर में कहीं किसी चीज़ को, कहीं किसी बिल्कुल इतना सा घी डालेगी, कहीं कुछ डालेगी। अब समझ में आया मेरे, तभी तो मैं सोचूं हे भगवान इतनी सब्जियां क्यों मंगाती है, क्यों बर्बाद करती है माता ये, मेरे तो समझ ही में नहीं आ रहा है, लेकिन आज समझ में आ गया। हाँ दीदी, हरी सब्जियां खाना सेहत के लिए अच्छा होता है। और वो हरा गोभी नहीं है, उसको ब्रोकली कहते हैं। हाँ वो बहुत फायदेमंद होता है खाने में। अरे चलो होगा, अब नहीं जानते हैं तो क्या करें, हम तो वही बोलेंगे ना। चलो खाने दो, अच्छा है, शरीर उसका अच्छा रहेगा, हष्ट पुष्ट रहेगा। और क्या, हरी हरी सब्जी खाने से ना पौष्टिक आहार मिलते रहते हैं तो शरीर अच्छा रहता है, कोई बीमारियां नहीं होती। अच्छा तभी ये तुम हरी हरी चीज़ें खाती हो ना, फल फ्रूट ज़्यादा खाती हो। और क्या। चलो अब नाश्ता कर लो छोटी, हम भी चाय पी लें, फिर जल्दी से मिलजुल के काम कर लेते हैं। ठीक है दीदी, एक काम करते हैं ना, मैं मसाला पीस दूंगी, आप रोटी बना लेना, और फिर जब आप रोटी बना लोगी तो मैं सब्जी छौंक दूंगी। हाँ हाँ ठीक है, उसके बाद रोटी बनाने के बाद ना मैं जाके सारे कपड़े जो बाथरूम में पड़े हैं वो धुल लूँगी और झाड़ू पोछा कर लूँगी। अरे दीदी एक बात बताइए दीदी, सारा काम अगर आप ही कर लेंगी तो प्रिया क्या करेगी? उससे आप बोलिए कि जो एक्सरसाइज करती है ना उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर घर का काम करने लगेगी। उससे बोलो झाड़ू पोछा करे, अच्छा, अरे वो थक गई होगी, अब वो अपना एक्सरसाइज कर रही है, वो अब कहाँ झाड़ू पोछा कर पाएगी, थक गई होगी। ऐसा बताती तो हम सुबह बोल देते तो सुबह कर लेती।
बहू, यहाँ तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है, कहाँ है सब लोग? लक्ष्मी बहू, सुनता बहू, प्रिया बहू, कोई नजर नहीं आ रही है। कोई नहीं है क्या घर में?
अरे अम्मा जी, यहीं होंगी सब लोग, अब मुझे भी नहीं पता, मैं भी तो आप ही के साथ चली आ रही हूँ। अम्मा जी बात तो सही कह रही हैं, कोई दिखाई नहीं दे रहा है, किसी का एक मसा भी नहीं मुन्ना आ रहा। गई तो सब गई कहाँ?
बहू।
हाँ अम्मा जी।
एक काम कर, मेरा सामान ना तू जाके कमरे में रखा मेरे, जब तक मैं यहीं बैठ रही हूँ। देख बहुओं को कहाँ है, थोड़ा मेरे लिए चाय बनवा दे। अरे माँ जी, दादी, आप लोग आ गई? <laughs> अरे बेटा आ गए, आ गए हम। और बता प्रिया बहू, सुनता बहू और लक्ष्मी बहू कहाँ है, वो दिखाई नहीं दे रही है? अरे दादी, हम तो एक्सरसाइज कर रहे थे छत पे, शायद वो पीछे वाले घर में होंगी। बोल रही थी कि हो सकता है आज माँ जी दादी को लेकर आ जाए, तो आज हम चूल्हा में खाना बनाएंगे दादी के लिए, तो शायद वहीं होंगी, लेकिन पक्का हमें पता नहीं है, देख के आते हैं फिर आपको बताते हैं। ओ देखो तो मेरी बहुओं को, बताओ दादी को ये भी पता नहीं है दादी आएंगी भी या नहीं आएंगी, फिर भी देखो तो मेरी बहुएं चूल्हा में खाना बना रही है अपनी दादी के लिए। परवतिया।
हाँ अम्मा जी।
चल भाई, तो मेरा सामान मेरे रूम में रख दे, मैं तो यहीं आराम कर रही हूँ अभी। देखती हूँ चूल्हा का खाना कैसा बना है, आज बड़े दिनों के बाद खाने को मिलेगा, इतने दिन हो गए गैस का खाना खाते खाते पेट में गैस तक बनने लगी है, मजा नहीं आया खाना खा खा के। आज सुकून मिला है मुझे अपने घर में आके।
जी अम्मा जी, मैं पहुंचा देती हूँ आपका सामान आपके रूम में।
जब तक मैं जाती हूँ दीदी लोगों को बोल के आती हूँ कि दादी और माँ जी हाजिर हो चुकी हैं।
ठीक है प्रिया बहू, जाओ और बता दो। और बेटा एक काम करो, दादी के लिए ना एक चाय बना दो मेरा बच्चा।
ओके माँ जी, यूं गई यूं आई, अभी चाय बना के लाती हूँ दादी के लिए। पार्वतिया, हमको ना यहाँ आके एक चीज की बड़ी खुशी हुई।
वो क्या अम्मा जी?
वो ये बहू कि तेरी बहुएं सच में बहुत अच्छी हैं, देखो तो कितने अच्छे से रह रही हैं एकदम से। माता रानी करे किसी की नजर न लगे तेरी बहुओं को, हमेशा ऐसी रहे, हरी भरी परिवार एक साथ रहे, बहुत अच्छा लगता है।
ये तो सब अम्मा जी आपका आशीर्वाद है, आपका आशीर्वाद रहेगा तो हमेशा ऐसा ही रहेगा।
अरे बेटा, मेरा आशीर्वाद इस जन्म में क्या, सातों जन्म तेरे साथ है। तू और तेरा परिवार, बच्चे, नाती पोते हमेशा खुश रहे।
अम्मा जी आप बैठिए, मैं आती हूँ।
ठीक है बेटा, ठीक है।
छोटी दीदी, बड़ी दीदी।
अरे क्या हो गया प्रिया, इतनी तेज तेज क्यों चिल्ला रही हो?
अरे दीदी, दादी और माँ जी आ गई, आप यहीं बैठी रहो बस। क्या?
क्या?
हाँ, दादी और माँ जी आ गई। सच में प्रिया?
सच में प्रिया?
क्या हुआ है आप लोगों को, दोनों एक साथ बोल रही हैं क्या? हाँ सच में? है?
किसी और को बुलाना चाह रही हैं क्या? एक ही वर्ड एक ही साथ निकाल रही है दोनों लोग।
<laughs> अब चलिए भी, यही है न करती रहिए। माँ जी कह रही हैं कि जाके बुला के लाओ दीदी लोगों को।
छोटी चलो, दादी आ गई हैं, दादी से मिलने, बड़े दिनों के बाद मिलेंगे दादी से।
हाँ दीदी बिल्कुल चलिए, लेकिन अभी तो अपना खाना नहीं बना है, दादी भूखी होंगी तब क्या करेंगे बोलिए।
अरे छोटी, उसकी टेंशन मत ले, मैं तेरी जिठानी हूँ, ठीक है ना। दादी को भूख लगी होगी तो चुटकियों में बना के रख दूंगी, आटा लगा रखा है तो मसाला पीसना, उतने में दो रोटियां सेक दूंगी। दादी कौन सा ज़्यादा खाना खाती हैं, जरा देर में बन जाएगा खाना, उसकी टेंशन मत ले। और फिर अच्छा हुआ नहीं बना है, दादी का जो मन करेगा वो बना के खिलाएंगे। हे भगवान, मुझे तो लग रहा है कि दादी से बाद में मिलेंगी, पहले उनके लिए खाने बना के ले जाएंगी।
चलोगी भी?
अरे हाँ हाँ चल रहे हैं, चल रहे हैं, चलो।
ठीक है तो आती रहना। मुझे ना माँ जी ने बोला दादी के लिए चाय बनाने के लिए, तो मैं जा रही हूँ, पहले चाय बना के रखूँ दादी के लिए।
अच्छा अच्छा ठीक है, जाओ छोड़, तुम चाय बनाओ, हम लोग आ रहे हैं।
उसकी कोई ज़रूरत नहीं प्रिया बहू, किसी को कहीं नहीं जाना, हम इधर ही आ गए हैं। दादी पैर छू रहे हैं। खुश रहो सुनता बहू, खुश रहो, दूधो नाओ पूतो भलो।
दादी पैर छू रहे।
अरे खुश रहो लक्ष्मी बहू, खुश रहो। और बताओ मेरे बच्चों कैसे हो?
अरे दादी कैसे होंगे, आप तो जानती हैं, आप नहीं थी तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। देखिए आपकी आने की खुशी में हम लोगों ने चूल्हा में खाना बनाना चालू कर दिया कि दादी आएंगी तो चूल्हा का खाना खाएंगी, अच्छी हो जाएंगी। अब आप आ गई हैं तो हम भी अच्छे हैं, माहौल भी अच्छा है। आप नहीं थी तो अच्छा ही नहीं लगता था हमको।
अच्छा खुश हो या दुखी, ये तो नहीं सोच रही हो कि दादी की डांट फिर से खानी पड़ेगी। <laughs> दादी सबकी बात समझ जाती है। प्रिया बहू बड़ी खुश हो, क्या बात है, बड़ी हंसी आ रही है।
दादी प्रिया इसलिए खुश है ना, उसने अभी तक आपकी डांट नहीं खाई ना, एक बार खा लेगी ना तो उसकी हंसी गुम हो जाएगी।
अरे नहीं नहीं नहीं, हम किसी को नहीं डांटते हैं। चलो अब बैठो यहीं पे, हम भी बैठते हैं यहीं पे, तुम खाना बनाओ यहीं पे हम खाएंगे, और यहीं चूल्हा पे ही हमारे लिए एक कप चाय बनाओ, लक्ष्मी बहू तुम बनाओ, और बढ़िया मसाले वाली चाय बनाना बेटा।
जी दादी बिल्कुल, बैठिए अभी बनाते हैं हम। छोटी।
हाँ दीदी बोलो।
तुम एक काम करो, फटाफट मसाला पीस लो, हम चाय बना रहे हैं। जब तक दादी चाय पियेंगी तब तक खाना बन के रेडी हो जाएगा।
जी दीदी ठीक है।